Hello दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। practical motivation, प्रैक्टिस से मोटिवेशन। फ्रेंड्स, हमें हमारी लाइफ के हर एक स्टेज पे किसी ना किसी से बहस यानी कि नेगोशिएशन करना ही पड़ता है। बचपन में मॉम से टीवी पर हमारे फेवरेट शक्तिमान को देखने के लिए नेगोशिएशन करना हो या फिर गर्लफ्रेंड से नेगोशिएशन करना हो कि रोमांटिक मूवी की जगह पे एवेंजर्स देखने जाए, या फिर अपने क्लाइंट्स की फीस बढ़ाना। हाँ, हम सब हर जगह हर समय नेगोशिएशन करते हैं। बट the problem is, हम नेगोशिएशन का सबसे खराब फॉर्मेट यूज़ करते हैं और स्पेशली इन इंडिया हम सब, चाहे फिर वो फॉर्च्यून फाइव हंड्रेड कंपनी का सी ई ओ हो या फिर पाँच हज़ार पर मंथ की सैलरी वाला मिडिल क्लास का बंदा, हम सब एक ही तरह का नेगोशिएशन करते हैं। यूजुअली इसे बोलते हैं पोजिशनल बार्गेन। इसमें होता यह है कि दोनों साइड अपनी पोजीशन डिसाइड कर लेते हैं और अपनी पोजीशन पे अड़े रहते हैं। दोनों साइड फिर धीरे धीरे अपनी पोजीशंस घटाते रहते हैं जब तक कि वो दोनों कहीं बीच में मिले नहीं। फॉर एग्जाम्पल, हम डेली देखते हैं मम्मी और सब्जी वाले की बहस। सब्जी वाला बोलता है कि पचास रुपये किलो और मम्मी बोले बीस रुपये से एक रुपया ज़्यादा ना दूँ। ऐसे धीरे धीरे वो अपनी पोजीशंस घटाते घटाते कहीं बीच में प्राइस सेटल करते हैं। वैसे ये मेथड में प्रॉब्लम तो है ही, और जब नेगोशिएशन बहुत बड़े लेवल पर हो तब तो ये बिल्कुल भी काम नहीं करता है। जब दाव पर बहुत कुछ लगा हो तब सक्सेसफुली नेगोशिएट कैसे करें और कैसे आप जीत सके उस नेगोशिएशन को सामने वाले को हराए बगैर, ये आज आपको हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के प्रोफेसर रॉजर फिशर और william ury की बुक getting to yes में से मैं आपको बताऊंगा। So let's start. इस नेगोशिएशन मेथड को चार प्रिंसिपल्स में डिवाइड किया गया है जो कि कुछ इस तरह के हैं। Number one, separate people from the problem. Number two, focus on interests not on positions. Number three, invent options for mutual gain. And number four, insist on using objective criteria. तो अब हम इन सब प्रिंसिपल्स को एक एक करके समझते हैं। Number one, separate people from the problem. हमें नेगोशिएशन में पर्सन को प्रॉब्लम नहीं समझना है, बट उस पर्सन को प्रॉब्लम से सेपरेट करके प्रॉब्लम को समझना है। फॉर एग्जाम्पल, सपोज सुंदर के पास कोई ज़बरदस्त बिजनेस अपॉर्चुनिटी है और वो अपने जीजा जेठालाल के पास जाता है फंडिंग के लिए, तो क्या चांसेस है कि जेठालाल उसे फंडिंग करेगा? वेल, उनके बीच की हिस्ट्री को देख के it is unlikely कि जेठालाल फंडिंग करने को राजी हो।
बट यहाँ पर हमें प्रॉब्लम को उस पर्सन से अलग करके समझना चाहिए। हमें ये समझना है कि हम दोनों पार्टीज को मिलके यहाँ पर एक वायबल सॉल्यूशन पे पहुँचना है। कई बार हम आर्ग्यूमेंट्स करने लगते हैं, ब्लेम गेम्स खेलने लगते हैं, बट हमें ये जहाँ तक हो सके अवॉइड करना है। नेगोशिएशन हम इंसान से कर रहे हैं, नहीं कि किसी मशीन से। और सिंपल सी बात है कि अगर इंसान है तो इमोशंस भी होंगे ही होंगे। हमें उन सामने वाले पर्सन्स के इमोशंस को समझना होगा, उनके परसेप्शंस को भी समझना होगा और इसके लिए हम खुद को उनकी जगह पर रख कर भी सोच सकते हैं। इससे हमें एग्जैक्ट आइडिया आएगा कि क्यों वो अपनी पोजीशंस नहीं छोड़ रहे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मेरा बॉस मुझे प्रमोट नहीं कर रहा तो मुझे मेरे बॉस की तरह सोचना पड़ेगा, वो क्यों मुझे प्रमोट नहीं कर रहे? क्या मैंने वो लीडरशिप क्वालिटीज़ नहीं दिखाई? हमें उनका नज़रिया समझना चाहिए। सामने वाले के रिएक्शन पे रिएक्ट करने की बजाय हमें रिस्पॉन्ड करना है। उनकी बातों को हमें ध्यान से सुनना पड़ेगा। Number two, focus on interest and not on position. Negotiation करते समय हम हमेशा अपनी पोजीशंस पे अड़े रहते हैं और ये कई बार एक फेल नेगोशिएशन होता है। एक सक्सेसफुल नेगोशिएशन के लिए हमें पोजीशन से हट के इंटरेस्ट पे ध्यान देना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, दो लेडीज़ लड़ रही होती है एक ऑरेंज को खरीदने के लिए, दोनों की दोनों अड़ गई है उस एक ऑरेंज के लिए। अब यहाँ पर अगर वो दोनों एक दूसरे से बात करके अपने अपने इंटरेस्ट्स के बारे में बात करे तो शायद उन दोनों के लिए अच्छा सॉल्यूशन निकल सकता है। मे बी उनमें से एक को सिर्फ उस ऑरेंज की पील चाहिए और सेकंड लेडी को वो ऑरेंज खानी है। दोनों का फायदा, अ विन विन सिचुएशन। और मेजोरिटी केसेस में इंटरेस्ट्स अलग अलग नहीं होते हैं बल्कि मैचिंग होते हैं। ऐसे में हमें सामने वाले के इंटरेस्ट्स को समझना पड़ता है और उसके लिए हमें दो सवाल पूछने पड़ते हैं, वाई एंड why not. क्यों मेरा बॉस मेरी सैलरी नहीं बढ़ा रहा? क्यों मेरी मम्मी मेरी पसंद के लड़के या लड़की से मेरी शादी नहीं करवा रही? क्यों मुझे जॉब से निकाला जा रहा है? इससे आप सामने वाले पार्टी का परसेप्शन, सामने वाली पार्टी का नज़रिया समझ पाओगे और बेहतर तरीकों से इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करके सॉल्यूशन ला पाओगे।
Number three, invent option for mutual gain. हम लोग बचपन से बस यही सोचते हैं कि हमारे जीतने के लिए किसी का हारना ज़रूरी है, बट रियल वर्ल्ड में ऐसा नहीं होता है। हमें ट्राई करना चाहिए कि हम जितना हो सके उतना विन विन सिचुएशन में नेगोशिएशन करें। इसके लिए हमें नए नए ऑप्शंस के बारे में सोचना पड़ता है। हमें समझना होगा कि हम स्कूल में नहीं हैं जहाँ पर एक क्वेश्चन का एक ही आंसर हो सकता है, बहुत सारे सॉल्यूशंस हो सकते हैं। इस टाइप के सॉल्यूशंस के लिए हमें ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस रखने चाहिए जहाँ से बहुत सारे सॉल्यूशंस आ सके। याद रखें कि यहाँ पर हमें सिर्फ सॉल्यूशंस को आइडेंटिफाई करना है, ना कि उन सॉल्यूशंस को इम्प्लीमेंट करना है। इन सॉल्यूशंस को आइडेंटिफाई करने के लिए एक क्लियर सेट ऑफ रूल्स भी होना चाहिए, जिससे कि सामने वाले के फ़ायदे के लिए कहीं हमारा नुकसान ना हो जाए, इसका ध्यान भी रखा जाए। Number four, insist on using objective criteria. आप कितना भी फेयर हो जाओ, बट ये दुनिया और दुनिया के कुछ लोग आपका फ़ायदा उठाने की ट्राई करते ही है। ये आप आदत समझो या फितरत, यहाँ पर हमें क्लियर करना चाहिए कि किसी फेयर एंड ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया की मदद से हमें हमारी पोजीशंस को क्लियर रखना चाहिए। मार्केट प्राइस के हिसाब से ही सामान का वैल्यूएशन करना, मार्केट रेट से मकान का रेंट फिक्स करना एक्सेट्रा हमें fair standards and applicable customs से ही करना चाहिए। बट फिर भी कई बार सिचुएशन ये होती है कि सामने वाली पार्टी अपनी पोजीशन से हिलती ही नहीं है। उस समय हमें ये सोचना चाहिए कि क्या ये ऑफ़र हमारे लिए एक्सेप्टेबल है कि नहीं। अगर एक्सेप्टेबल है तो हमें इसे एक्सेप्ट करना चाहिए, वरना उस नेगोशिएशन को छोड़ देना चाहिए। ऐसे समय के लिए हमारे पास हमारा बाटना होना चाहिए। बाटना एक एक्रोनिम है जो कि बताता है कि हमारे पास best alternative to negotiated agreement कौन सा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये क्लाइंट मुझे मिनिमम फीस भी नहीं देता है तो उसका next and best alternative solution क्या होगा? मे बी उसी क्लाइंट के किसी राइवल क्लाइंट के पास से बिजनेस लेना। इस तरह आप एक गलत नेगोशिएशन से बचे रहोगे।
ये बातें मैंने आपको getting to yes नाम की वर्ल्ड फेमस बुक से बताई है। इस बुक में ऑथर और भी बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स बताई है जिसका यूज़ करके आप किसी भी नेगोशिएशन में जीत सकते हो। लाइक करो इस वीडियो को, शेयर करो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ, सब्सक्राइब करो इस चैनल को। मैं ऐसे ही काम के टॉपिक्स लाता रहूँगा। practical motivation, प्रैक्टिस से मोटिवेशन।